हाय, मैं हूं ज्योति। आज हम सीखेंगे नायरा कट ड्रेस की फिटिंग करना सीखेंगे और ये इसका पजामा है और ये नायरा कट सूट है और ये मैंने रेडीमेड लिया है। अगर आपके पास भी ऐसे ही कोई नायरा कट सूट आपने रेडीमेड ख़रीदा है और आपको समझ नहीं आ रहा है कि आ, कैसे मैं इसकी स्टिचिंग करूँ अपने साइज़ का, कैसे इसको मैं बनाऊँ अगर वो आपके बड़े साइज़ का है। और ये भी देखिए, मेरा भी ये बड़े साइज़ का है काफ़ी और लॉन्ग भी है। अकॉर्डिंग हम सीखेंगे आज नायरा कट सूट की फ़िटिंग करना और बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको नायरा कट सूट की फ़िटिंग करना सिखाऊंगी। पहली वीडियो में मैंने आपको नायरा कट ड्रेस की आ, कटिंग करना एंड स्टिचिंग करना डीपली सिखाया है, किस तरीके से नायरा कट सूट बनाया जाता है। और अगर आपने वो वीडियो मेरी नहीं देखी है तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं, मेरे चैनल पर अपलोड है और उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। और ये देखिए, ये पजामा है और ये पजामे में इसमें देखिए लेस लग कर आई है और ये लेंथ में लंबा है तो इसको लेस को हम निकाल देंगे पहले तो और इसको हम कटिंग करेंगे। और देखिए इसकी, तो इसको देखिए इस तरीके से इसकी लेस निकाल कर और इसे हम करेंगे फिटिंग। जैसे कि अगर आपका भी पजामा कोई लेंथ में लंबा है तो आप उसको इस तरीके से खोलकर और स्टिच इस तरीके से अगर लेस आई लगकर तो आप उसको पहले खोल लें, उसके बाद में यहाँ पर हम इसकी कटिंग करेंगे लेंथ में, जितनी आपकी लेंथ है लेंथ के अकॉर्डिंग, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर इसकी कटिंग करना है। ये देखिए, ये सूट आपको इस तरीके से उल्टा रखना है और यहाँ से देखिए आपको जो ये बाजू सिलाई है उसको आपको खोल देना है और नीचे वाली साइड से भी देखिए, चोली वाली साइड से इस तरीके से ये अगर आपका बंद एक साइड दोनों साइड से आया है तो आप इसको भी सिलाई को खोल लें और यहाँ से थोड़ा थोड़ा इसको खोलें, इतना ज़्यादा पूरा नहीं, यहाँ तक जहाँ तक चुन्नेट है इतनी ही खोलें, थोड़ा सा दोनों साइडों से खोल लीजिएगा। और नीचे की साइड से देखिए अगर आपका इस तरीके की लेस लग कर आई है तो आप इसको भी खोल लीजिएगा इस तरीके से। देखिए तो यहाँ पर देखिए मैंने ये सारी सिलाइयाँ खोल ली हैं, ये स्लिप की मैंने सिलाई खोल ली और ये देखिए ये पजामे का था नीचे वाला साइड, तो मैंने ये खोल लिया है, पजामे से साइड कर देते हैं इसे हम। और देखिए ये भी मैंने खोल लिया है और सूट भी मैंने यहाँ से सिलाइयाँ खोल ली है। अब इसको इस तरीके से रखना है और इसको हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। और देखिए यहाँ पर आपको शोल्डर जितना आपका साइज़ है आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग यहाँ पर निशान लगाइएगा। और यहाँ पर देखिए शोल्डर का निशान लगाएंगे। शोल्डर मेरा यहाँ पर 11 इंच है, 11 इंच का हाफ होता है साढ़े पाँच और एक इंच आपने प्लस करना है, क्योंकि जब भी यहाँ से अगर आपका पीछे वाला नेक अगर आपका छोटा है तो आपको एक इंच प्लस करना है। अगर आपका नेक बड़ा है, छः इंच से बड़ा है, छः इंच से बड़ा है नेक, तो आप उसको जितना आप लेते हैं उसके अकॉर्डिंग लीजिएगा और इस तरीके से कटिंग कर दीजिएगा।
यहाँ पर देखिए अब हम देखिए शोल्डर पर इस तरीके से एक मार्किंग कर देंगे और इस तरीके से हमने, हम कटिंग करते हैं जब शोल्डर की छोटा करते हैं तो यहाँ से थोड़ा हमारी सिलाई खुल जाती है। तो इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको थोड़ा सा इस तरीके से निशान लगाना है, थोड़ा सा डाउन करना है और डाउन करने के बाद यहाँ पर निशान लगाना है। इसी पर हम स्टिच करेंगे इसकी। अभी यहाँ पर हम नेक इस तरीके से निशान लगाएंगे नेक का। तो देखिए यहाँ पर नेक है आठ इंच का चौड़ाई और हाफ कर लेंगे इसका तो चार इंच और इस तरीके से सेंटर पर निशान लगा देंगे। निशान लगाने के बाद यहाँ पर हम इसका जितना भी आपका साइज होगा आप अपने साइज के अकॉर्डिंग यहाँ पर निशान लगाइएगा। और यहाँ पर देखिए ये मेरा साइज के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर नोटबुक में नोट कर लिया है, तो आप भी इस तरीके से नोट कर लें और उसके बाद आप अपने साइज के अकॉर्डिंग निशान लगाएं। तो यहाँ पर चेस्ट का निशान लगा रही हूँ मैं और जितनी आपकी चेस्ट हो उसमें आपको दो इंच लूजिंग के लिए लेना है और दो इंच लूजिंग लेने के बाद यहाँ पर चेस्ट का फोर कर लेना है। तो चेस्ट का फोर मेरा यहाँ पर आया सवा आठ इंच, तो मैं सवा आठ इंच का इस तरीके से निशान लगा रही हूँ। और देखिए यहाँ पर सवा आठ इंच साढ़े सोलह इंच। और देखिए यहाँ पर अब वेस्ट का निशान लगाएंगे तो वेस्ट का भी आपको इसी तरीके से रखना है जिस तरीके से चे, चेस्ट का रखा है हमने। दो इंच लूजिंग के लिए लेना है आपने और उसके बाद यहाँ पर पौने आठ इंच, तो पौने आठ इंच पर इस तरीके से निशान लगाना है। दोनों साइड पर इस तरीके से पौने आठ आठ इंच का निशान लगाकर और इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। आर्मोल चेक करेंगे, आर्मोल हमारे कितने आ रहे हैं। तो यहाँ पर चेस्ट के अकॉर्डिंग आर्मोल लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं आ, मेरा आ रहा है यहाँ पर पौने आठ इंच, तो इस तरीके से एक मार्किंग कर देंगे। और दूसरी वाली साइड पर भी हम इसी तरीके से पौने आठ इंच का आ, निशान लगाएंगे। इस तरीके से कितने आ रहे हैं उस निशान पर हम इस तरीके से एक मार्किंग कर देंगे। तो इस तरीके से हमने मार्किंग कर दी है। अब हम कर लेते हैं इसकी स्टिचिंग। दोनों साइडों से हम इसकी स्टिचिंग करेंगे यहाँ से और शोल्डर से भी हम स्टिचिंग कर लेंगे इसकी। यहाँ पर अब देखिए मैंने यहाँ पर स्टिच कर लिए हैं शोल्डर एंड फिटिंग का भी निशान स्टिच कर लिया है, फिटिंग भी मैंने स्टिच कर लिया है। और देखिए यहाँ पर आपको इस तरीके से रखना है इसे नीचे वाले पार्ट को और इस तरीके से यहाँ पर हम छोटी-छोटी चुन्नेटें डाल लेंगे जिस तरीके से यहाँ डाली हुई है इस तरीके से। आप चाहें तो चुन्नेटें भी डाल सकते हैं हाथ से और इसे पाँच नंबर का बखिया करके भी इसे डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं हाथ से ही डाल रही हूँ। तो देखिए आपको इस तरीके से रखना है सिंपली। और अब देखिए यहाँ पर स्टिच करके मैं दिखाऊंगी किस तरीके से यहाँ से स्टिच करना है। तो आपको इस तरीके से सिलाई से सिलाई पर इस तरीके से रखना है और इस तरीके से सीधी सिलाई यहाँ लगानी है और इधर की साइड पर हम छोटी-छोटी चुन्नेटें इस तरीके से डाल देंगे हाथ से। इस तरीके से आप चाहें तो पाँच नंबर की सिलाई भी लगाकर डाल सकते हैं छोटी-छोटी चुन्नेटें। और आप हाथ से भी आप अगर प्लेटें डालनी है आपको तो आप प्लेटें भी डाल सकते हैं। और इस तरीके से आप यहाँ पर इस तरीके से छोटी-छोटी चुन्नेटें डालते हुए यहाँ पर मैं स्टिच कर लूँगी इसको। तो यहाँ पर इस तरीके से स्टिच कर कर इसे कंप्लीट कर लेंगे दोनों को। और देखिए इस तरीके से, और ये देखिए, और ये फ्रंट पार्ट मेरा यहाँ पर देखिए कंप्लीट हो गया है। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पर।
तो देखिए इस तरीके से आएगा ये, यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से आएगा फिटिंग के अकॉर्डिंग। और अब बैक वाले पार्ट को भी हमें इसी तरीके से इसके ऊपर थोड़ा सा इस तरीके से रखेंगे, इसके इस तरीके से इसकी साइड पर इस तरीके से, और यहाँ से स्टिच करेंगे और पक्का कर लेंगे इसको अच्छे से। और पक्का करने के बाद यहाँ पर जितना भी हमारा ये फैब्रिक बचा हुआ है उसकी हम बनाएंगे यहाँ पर छोटी-छोटी चुन्नटें। तो इस तरीके से आपने चुन्नटें इस तरीके से बना लेनी है और बनाने के बाद यहाँ पर हमें छोटी-छोटी स्टिच कर देनी है। जितनी आपकी साइज़ के अकॉर्डिंग जितना आपका फैब्रिक बचे उसका आपको चुन्नटें इस तरीके से डाल देनी है। तो इस तरीके से डालकर आपने यहाँ पर सिंपली इस तरीके से इसकी कटिंग कर देनी है। आप यहाँ से धागा कट कर लेंगे और इस तरीके से देखिए, और देखिए दोनों साइड पर देखिए कुछ इस तरीके से आएगा। अब देखिए यहाँ से आपने क्या करना है, सिंपली देखिए यहाँ से हमारा जॉइंट हो गया और यहाँ से देखिए चोली वाले साइड से जॉइंट कर लिया। अब नीचे वाली साइड से जो फैब्रिक है थोड़ा सा निकल कर इसे हम इस तरीके से अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम इस तरीके से स्टिचिंग कर लेंगे। ये जो बंद वाला ऑप्शन था हमारा, जो बंद वाला साइड था उसे हमने ओपन किया तो वहाँ से मार्जिन को अंदर की साइड डालकर इस तरीके से आपको यहाँ से स्टिच कर देना है। तो इस तरीके से आपने स्टिचिंग किया। अब बैक वाले पार्ट पर भी आपको इसी तरीके से करना है और यहाँ से देखिए आपने इस तरीके से अच्छे से पक्का कर देना है इसे ताकि सिलाई ना खुले। और इस तरीके से आपको बैक वाले पार्ट को इस तरीके से रखना है फ्रंट वाले के नीचे पर थोड़ा सा, और इस तरीके से आपने यहाँ पर पक्का कर लेना है इस तरीके से। और फिर जो मार्जिन है हमारा उसको हम फोल्ड कर देंगे अंदर की साइड से बैक वाले पार्ट पर और इस तरीके से इसे यहाँ पर स्टिच कर लेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पर हमने चाक बना लिए हैं इस तरीके से, बैक पर भी और फ्रंट पर भी इस तरीके से आएगा। और दे देखिए, आप देखिए, आप इस तरीके से देखिए ये आएगा हमारा नीचे इस तरीके से नायरा कट। अब देखिए यहाँ पर हम ये देखिए कंप्लीट हो गया है और कुछ इस तरीके से आएगा। और अब हम यहाँ पर इसकी लेंथ का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर मेरी लेंथ है सैंतीस इंच टोटल और ये देखिए डेढ़ इंच का, ये सॉरी यहाँ पर ढाई इंच का मेरा ये डिज़ाइन है, ये लेस, उसमें से मैं डेढ़ इंच माइनस कर दूँगी। और यहाँ पर देखिए छत्तीस इंच में मैं निशान लगा रही हूँ, डेढ़ इंच माइनस कर कर साढ़े पैंतीस इंच आएगा। साढ़े पैंतीस इंच में हाफ इंच में मार्जिन के लिए रख रही हूँ, तो छः छत्तीस इंच पे मैंने निशान लगाकर इस तरीके से मार्किंग कर देनी है। तो ये हम कटिंग करेंगे फ्रंट वाला पार्ट और बैक वाले पार्ट पर जितनी हमारी लेंथ है उसके अकॉर्डिंग टोटल यहाँ पर हम लेंथ रखेंगे। तो अगर आपका भी ऐसे लेस आई है ऐसे कुछ लगकर तो आप इसी तरीके से कटिंग करें। अगर आपके यहाँ नीचे इस तरीके से लेस नहीं है तो आप यहाँ पर फुल लेंथ ही रखें अपनी और उसमें एक इंच मार्जिन के लिए रखें, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर निशान लगाया और अब हम कर देते हैं इसकी कटिंग, ठीक है। तो इस तरीके से आपने कटिंग करनी है, सिर्फ फ्रंट पार्ट कटिंग करना है इसका। और मैं यहाँ पर फ्रंट पार्ट की कटिंग कर रही हूँ, बैक पार्ट की अलग से हम कटिंग करेंगे, उसमें हम अलग से मार्जिन लेंगे क्योंकि बैक वाले पार्ट पर लेस नहीं है और तो इस वजह से उस पर हम मार्जिन लेकर स्टिच करेंगे, वो सॉरी कटिंग करेंगे। तो देखिए अब बैक वाले पार्ट पर उसकी कटिंग कर लेते हैं, बैक वाले पार्ट की। हाँ, तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से 36 इंच हमने फ्रंट वाले पार्ट की रखी है और उससे हमें ढाई इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ मैं यहाँ पर, डेढ़ इंच मार्जिन के लिए और एक इंच लेंथ के लिए। तो सैंतीस लेंथ हमारी फुल लेंथ हो गई है यहाँ पर और डेढ़ इंच मैंने मार्जिन के लिए लिया। तो इस तरीके से आपने यहाँ पर लेंथ ले लेनी है और इस तरीके से अब इसकी हम कर लेते हैं कटिंग। और कटिंग करने के बाद हम यहाँ पर करेंगे इसे हम स्टिचिंग। यहाँ पर अब देखिए आपको लेस इस तरीके से रखनी है और इस तरीके से रखिएगा और इस तरीके से रखने के बाद यहाँ पर आपको इस तरीके से रखना है और यहाँ से हम कर लेते हैं इसकी स्टिचिंग। और बैक वाले पार्ट पर जितना हमने मार्जिन लिया था उसको इस तरीके से फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद यहाँ पर हम कर लेते हैं स्टिच। और ये देखिए मैंने स्टिच कर ली है, लेस लगा ली है और बैक वाले पार्ट पर भी इस तरीके से स्टिचिंग कर ली है। अब ये हमारा कंप्लीट हो गया और देखिए यहाँ पर भी स्टिचिंग अच्छे से कर ली है मैंने। अब हम यहाँ पर स्लिप की कटिंग करेंगे। स्लिप की लेंथ यहाँ पर मैं ले रही हूँ, जितनी आपकी लेंथ आप रखना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग रखिएगा। मैंने यहाँ पर चौदह इंच लेंथ रखी है और हाफ इंच मार्जिन के लिए लिया है और एक लाइन इस तरीके से स्ट्रेट कर देंगे इस तरीके से स्केल से। और यहाँ पर आपको तीन इंच लेना है और तीन इंच लेकर इस तरीके से इसकी गोलाई कर देनी है। जिस तरीके से हम स्लिप की गोलाई करते हैं उसके अकॉर्डिंग इस तरीके से आपने स्लिप की गोलाई कर देनी है इस तरीके से। और फोल्ड वाली साइड से हम दो इंच का इस तरीके से निशान लगा लेना है ताकि हमारी स्लिप छोटी ना हो। और यहाँ पर हमने बॉटम लिया, मैंने चार आठ इंच मेरा बॉटम था और चार इंच उसका हाफ़ हुआ और हाफ़ इंच मैंने यहाँ पर लूजिंग के लिए लिया, यानी कि साढ़े चार इंच। और यहाँ पर आर्मोल का अकॉर्डिंग आपको निशान लगाना है। मेरा यहाँ पर आर्मोल था पौने आठ इंच, पौने आठ इंच पे निशान लगाकर इस तरीके से मार्किंग कर देनी है और कटिंग कर देनी है। अब यहाँ पर दूसरी स्लिप भी मैं इसी तरीके से कटिंग कर लूँगी। तो देखिए इस तरीके से हमारी स्लिप की कटिंग हो गई है। करने के बाद यहाँ पर हम कर लेंगे इसकी स्टिच। देखिए ये मैंने स्लिप स्टिच कर ली है और देखिए अब क्या करना है, अब ये हमने कुर्ता लिया और इसको स्लिप को हम सीधा करेंगे और कुर्ते को हम उल्टा रखेंगे सूट को। और इस तरीके से देखिए जॉइंट टू जॉइंट इस तरीके से मिलाएंगे नीचे वाले साइड से और इस तरीके से हम स्लिप को इस तरीके से देखेंगे। देखिए इक्वल आ रही है और यहाँ पर हम स्टिच कर लेंगे। और अब हम पजामे की अपनी फिटिंग का करेंगे, कंप्लीट स्टिचिंग करेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये कोच एरिया है और ये फोल्ड वाली साइड मेरी तरफ है और इधर कोच एरिया है। और इसकी लेंथ हमने रखनी है जितनी आप अपने अकॉर्डिंग लेंथ रखिएगा, जितनी आप पहनते हैं अपने अकॉर्डिंग उसके अकॉर्डिंग। यहाँ पर मैं ले रही हूँ अपनी लेंथ यहाँ पर तीस इंच और एक इंच मैं मार्जिन के लिए ले रही हूँ, यानी कि टोटल लेंथ ले रही हूँ मैं इकतीस इंच। तो इस तरीके से एक निशान लगा लेंगे इकतीस इंच पर और इस तरीके से एक सीधी स्ट्रेट लाइन इस तरीके से ड्रॉ कर देंगे इस तरीके से।
इस तरीके से देखिए, और एक और हम लाइन इस तरीके से ड्रॉ कर देंगे। ये एक हमारी मार्जिन वाली लाइन है और एक हमारी लेंथ वाली, फुल लेंथ वाली। और इस तरीके से इसकी कर लेते हैं अब हम कटिंग। इस तरीके से हमने कटिंग किया। उसके बाद देखिए अब क्या करना है। अब देखिए नीचे वाली साइड पर आपको इस तरीके से जितना हमने आगे वाले बैक पर निशान लगाया था उसके अकॉर्डिंग ही हमें मार्जिन का एक इंच नीचे लगाना है। और इस तरीके से इसको हम फोल्ड करेंगे और नीचे जो हमने लेस हमारी लग कर आई थी यहाँ पर देखिए इस तरीके से इसको रखेंगे और यहाँ पर हम स्टिच करेंगे। वो मैं आपको बाद में बताऊंगी स्टिच कैसे करना है। देखिए यहाँ पर हम बॉटम का निशान लगाएंगे तो मैं यहाँ पर सात इंच बॉटम ले रही हूँ। आप जितना आपके अकॉर्डिंग लीजिएगा, जितना आप लेते हैं उसके अकॉर्डिंग। और यहाँ पर डेढ़ इंच का निशान लगा रही हूँ मार्जिन के लिए और इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर देंगे तिरछी। और यहाँ से हाफ इंच का निशान लगा रही हूँ मैं ऊपर वाली साइड से, कोच एरिया से हाफ इंच का लगाना है। और इस साइड से भी हम आ, सात इंच का निशान लगाऊंगी और डेढ़ डेढ़ इंच मार्जिन के लिए इस तरीके से लेना है। कि अब यहाँ पर हम पहले मैं आपको यहाँ पर ये लेस किस तरीके से लगाई जाती है वो बताती हूँ। तो मैंने यहाँ पर प्रेस करके अंदर से इसको अंदर की साइड, इसके मार्जिन को अंदर की साइड फोल्ड कर लिया है सीधी वाली साइड पर। और इस तरीके से लेस लगानी है आपने। इस तरीके से देखिए लेस लगा लेंगे। इस तरीके से स्टिचिंग करनी है लेस की चारों साइड से इस तरीके से। और इस तरीके से देखिए कम्प्लीटली स्टिचिंग कर देनी है। और अब यहाँ पर देखिए जो हमने ये मार्जिन लिया था एक वाली दूसरी साइड से खुला हुआ था उस पर भी हम स्टिच कर लेंगे इस तरीके से। और इस तरीके से स्टिचिंग करना। अब यहाँ से हम कट का निशान लगाएंगे और इस तरीके से हम बैक वाले पार्ट पर इस तरीके से देखिए फोल्ड करेंगे। इस तरीके से फिनिशिंग के साथ देखिए इस तरीके से फोल्ड करना है। और इसके बाद इस तरीके से फोल्ड कर कर मार्जिन अंदर की साइड इस तरीके से, और अब यहाँ पर हम स्टिच करेंगे इसे। यहाँ पर अब देखिए इस तरीके से हमने बैक वाले पार्ट पर स्टिचिंग कर लेनी है। इस तरीके से देखिए, हाँ इस तरीके से स्टिचिंग कर लेनी है। मार्जिन को जितना हमने मार्जिन लिया था उसको फोल्ड कर कर यहाँ पर हम स्टिचिंग कर लेंगे इस तरीके से। और इस तरीके से हम कंप्लीट कर लेंगे स्टिचिंग इस तरीके से। तो देखिए यहाँ पर ये स्टिचिंग भी यहाँ पर कंप्लीट हो गई है। तो दोनों पार्ट हमें इसी तरीके से नीचे वाली साइड से कंप्लीट कर लेने हैं। और उसके बाद यहाँ पर जितना हमने मार्जिन लिया था बॉटम का, इस फिटिंग का, यहाँ पर इस तरीके से निशा, निशान लगाया था उसी पर हम स्टिच कर देंगे इस तरीके से। फिटिंग वाली साइड से इस तरीके से स्टिचिंग कर देनी है। जितना जितना हमने निशान लगाया था उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर स्टिचिंग कर देनी है इस तरीके से।
तो यहाँ पर देखिए मेरा सूट भी बनकर हमारा कंप्लीट हो गया है और ट्राउज़र भी हमारा बनकर कंप्लीट हो गया। I hope आपको समझ आ गया होगा कि नायरा कट सूट की fitting किस तरीके से की जाती है। अगर रेडीमेड को सूट आपने लिया है उसकी fitting किस तरीके से की जाती है नायरा कट की। तो यहाँ से देखिए कंप्लीट हो गई है अब हमारी स्टिच।